Ram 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 Ram.
Jai Shree ram, Jai Bajrang bali, जय बाबा नीम करौली। महाराज जी की कथाओं की श्रृंखला में एक सुंदर सी कथा आज आपको सुना रहा हूँ। घटना कुछ इस प्रकार है कि इलाहाबाद में एक बार बहुत बाढ़ आई थी तथा गंगा यमुना का जल स्तर बहुत ही ऊपर आ गया था। जलधारा बहुत ही वेगवान थी। तटवर्ती किले के कुछ पत्थर बाढ़ में बह गए थे और पानी किले में प्रवेश कर रहा था। आसपास का बहुत सा भाग जलमग्न हो चुका था। प्रसिद्ध बड़े हनुमान जी का मंदिर भी जलमग्न था। तत्कालीन रक्षा मंत्री डॉक्टर काटजू स्थिति का अवलोकन करने स्वयं बांध पर पहुंचे। डॉक्टर काटजू स्वयं बहुत ही धार्मिक व्यक्ति थे। उनको देखते ही कुछ पुरोहित उनके पास पहुंचे और उनसे प्रार्थना की कि हनुमान मंदिर की सुरक्षा के उपाय करवाए जाएं। पुजारियों ने कहा कि हर वर्ष हनुमान मंदिर जल में डूब जाता है और जल स्तर कम होने के पर बाहर आ जाता है, किंतु इस वर्ष बाढ़ की स्थिति बहुत अधिक गंभीर है। कुछ पीपल और बरगद के वृक्ष जो वर्षों से यहाँ थे, सभी बाढ़ के कारण बह चुके हैं। इससे हनुमान मंदिर को भी क्षतिग्रस्त होने की आशंका हो गई है। डॉक्टर काटजू ने पुजारियों से सहानुभूति दिखलाई, किंतु साथ ही साथ अपनी असमर्थता भी स्वीकार की और कहा कि यह कार्य उनकी शक्ति के बाहर का है और इसे कोई भी मानव नहीं कर सकता। केवल श्री हनुमान जी की कृपा से ही यह कार्य संभव हो सकता है। साथ ही उन्होंने कहा कि इस कार्य में बाबा नीम करौली की सहायता लीजिए, क्योंकि वह हनुमान जी के अवतार कहे जाते हैं। यह कहना उपयुक्त अथवा आवश्यक नहीं है कि उनमें से कितने लोगों का डॉक्टर काटजू के कथन पर विश्वास था कि नीम करौली बाबा श्री हनुमान जी के अवतार हैं, क्योंकि उनकी आवश्यकता इस समय इतनी अधिक थी कि वह सहायता के लिए किसी के भी पास जा सकते थे और यह सलाह डॉक्टर काटजू जैसे व्यक्ति द्वारा दी गई थी। अतः सभी इस पर स्वाभाविक रूप से मनन चिंतन करने लगे। सभी लोग बाबा को याद करने लगे, किंतु कुछ देर बाद वह चुप हो गए। उनमें से कई लोग सफलता मिलती ना देखकर चले भी गए। इतने में एक जीप आकर रुकी। लोगों ने उसकी ओर देखा तक नहीं, क्योंकि वहाँ पर भक्तों का आवागमन, दर्शनार्थियों का आवागमन लगातार चलता रहता था।
उस जीप में से कोई उतरकर उनकी ओर आया, जिसे देखते ही सब लोग चिल्ला उठे, लीजिए बाबा जी आ गए, यही नीम करौली बाबा हैं। सभी उनके पास दौड़ कर गए और उन्हें अपनी व्यथा सुनाई। सभी ने हनुमान मंदिर की सुरक्षा करने के लिए बाबा से प्रार्थना की। बाबा जी ने कहा, वह कुछ नहीं कर सकते, हनुमान जी ही यह कार्य कर सकते हैं। सभी को हनुमान जी से ही प्रार्थना करनी चाहिए। इसके साथ ही बाबा ने थोड़ा गंगा जल मांगा और अपनी हथेली पर लेकर उसे पी लिया और पुनः जीप पर सवार होकर वापस चले गए। जीप के जाने के बाद उनमें अधिकांश लोग चले गए, जो रह गए उन्हें कोई ऐसा विश्वास नहीं था कि बाबा के आने का कोई विशेष प्रयोजन है। वह निराश थे, किंतु उसी रात से पानी का जल स्तर घटना प्रारंभ हो गया और दो दिन के भीतर ही मंदिर ध्वस्त होने का संकट टल गया। बाद में बहुतों को अनुभव हुआ कि यह चमत्कार स्वयं बाबा द्वारा किया गया है। कुछ ने कहा कि यह स्वयं हो गया, किंतु अधिकतर भक्त लोगों को लगा कि महाराज जी ने वहाँ स्वयं प्रकट होकर इस सारे संकट को हर लिया। लोग महाराज जी को कष्टों और संकटों में पहले भी याद करते थे और उनके कार्य संपन्न हो जाते थे। आज भी यही स्थिति है। यदि बाबा को सच्चे हृदय से याद किया जाए, श्रद्धा और भक्तिपूर्वक उनका स्मरण किया जाए, तो ऐसा कोई कार्य नहीं जो असंभव हो। बाबा असंभव को भी संभव करने वाले हैं। बस आवश्यकता है केवल सच्चे हृदय से उन्हें पुकारने की। मित्रों, यदि यह कथा आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अवश्य कर लीजिए। Jai Shree ram, Jai Bajrang bali, जय Baba neem karoli.